मुंबई का pav bhaji खाने के लिए आपको मुंबई आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इस तरीके से pav bhaji आपके घर पे बनाते हो तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो वीडियो को अब मैं स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए आप देखिए सबसे पहले आपको थोड़ा सा ऑयल लेना है, उसके अंदर डालना है जीरा, साथ में उसके बाद आपको यहाँ पर डालना है आलू जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है, साथ में ही फूल गोभी है, हरी मटर है और साथ में ही आपको यहाँ पर ले लेना है गाजर। यहाँ पर आप एक दो चीज़ें चाहो तो आप स्किप कर सकते हो या फिर आप इतने वेजिटेबल का यूज़ कर सकते हो। एक से दो मिनट के लिए आप मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छी तरीके से भूनिए एंड then after आपको क्या करना है, यहाँ पर डालना है पानी। और नॉर्मल जैसे प्रेशर कुकर में आप दाल बनाते हो बस उसी तरीके से ये अच्छी तरीके से कुक होने तक आपको इसको सीटी लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी का यूज़ किया है। Now you can see that ये अच्छी तरीके से हो गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये मैश भी हो रहा है। तो बस इतना आपको इस तरीके से कुक करना है और उसका जो पानी होगा आपको फेंकना नहीं है, उसको हम यूज़ करेंगे। यहाँ पर देखिए चार मिर्ची, लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा पानी डाल के आपको इसका एक पेस्ट तैयार कर लेना है कुछ इस तरीके से। ये हरी मिर्ची का ही मैंने यूज़ किया था, उसका बस कलर चेंज हो गया था। एंड ऑयल के साथ में आपको थोड़ा सा बटर ले लेना है और ये सब आप ज़्यादा बटर पे भी इसे बना सकते हो क्योंकि pav bhaji ज़्यादा करके बटर में ही बनाया जाता है। एंड then आपको यहाँ पर प्याज लेना है, शिमला मिर्च लेना है, साथ में टमाटर। और ये जो पेस्ट हमने तैयार किए थे मिर्ची और लहसुन का वो, और नमक डालकर आपको इसको कुछ सेकंड के लिए, कुछ मिनट के लिए आपको भूनना है। जब इसका कलर कलर तो नहीं चेंज होने देना है, बस आपको इसको कुछ एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छी तरीके से कुक करना है। एंड आप देखिए अभी इसमें थोड़ा सा पानी और या फिर आप कह सकते हो पानी रिलीज हुआ है टमाटो का। उसके बाद आपको यहाँ पर डालना है हल्दी पाउडर, साथ में ही काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए डेढ़ चम्मच के आसपास, एक चम्मच के आसपास आपको लेना है धनिया पाउडर। और then आपको इसको अच्छी तरीके से भूनना है, इसकी भुनाई करनी है। और जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए आपको इसको भूनना है, जिससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा pav bhaji में। आप अभी देखिए इसमें से अच्छी तरीके से आपको ऑयल सेपरेट होता हुआ दिख रहा है। जब भी कुछ इस तरीके से हो जाए आपको इसको चलाना है। एंड then आपको यहाँ पर जो भी हमने वेजिटेबल को बॉईल किया था आपको वो वेजिटेबल यहाँ पर डाल देना है। साथ में ही हम यहाँ पे डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून pav bhaji masala, जो कि स्पेशल मसाला है इस pav bhaji बनाने के लिए। एंड अभी आप देखिए पटेटो मैशर हो या फिर ग्लास हो, आप किसी भी किसी के भी हेल्प से इसको आपको बहुत अच्छी तरीके से मैश करना है। pav bhaji की यही खासियत होती है कि ये बिल्कुल भी इसमें कोई भी वेजिटेबल रखी नहीं होती, इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मैश कर लिया जाता है। एंड अभी आप देखिए गैस का फ्लेम आपको लो पे ही रखना है एंड आपको इसको इस तरीके से मैश कर देना अच्छी तरीके से। जब ये कुछ इस तरीके से मैश हो जाए then आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालना है।
ये देखिए जो पानी बॉईल करते वक्त बच गया था वो पानी का आप यूज़ कर लीजिए या फिर नॉर्मल आप जो पानी होता है वो यूज़ करना है। इस तरीके से आपको इसको पानी डाल के चलाना है। एंड जो अभी आपने मसाले डाले हो सारे की भुनाई तो होनी ही है, तो आपको थोड़ा वेट भी करना है, इसको चलाना है। जैसी भी कंसिस्टेंसी चाहिए होगी वो हिसाब से आप पानी को यहाँ पर थोड़ा एडजस्ट कर सकते हो। एंड अभी आप देखिए इसकी कंसिस्टेंसी तो ठीक है। अभी मैं क्या करूँगी, इसको बॉईल होने दूंगी पाँच से सात मिनट के लिए। पाँच से सात मिनट जैसे ये बॉईल हो जाए, मीडियम या मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको धनिया की पत्ती डालना है और गैस का फ्लेम अभी आप देखिए मैं बंद कर दूंगी। दूसरी ओर क्या करना है, आपको थोड़ा सा एक कढ़ाई में बटर ले लेना है या फिर आप ऑयल भी ले सकते हो। उसके बाद जो नॉर्मली पाव होता है, पाव को मैंने क्या किया है, बीच से कट कर दिया है। एंड ये जो भाजी हमने बनाया है वो आपको एक चम्मच के आसपास भाजी ले लेनी है और धनिया की पत्ती। एंड then पाव को बीच से कट करके आपको इस तरीके से इसको थोड़ा सा सेक लेना है, जिससे जब आप पाव भाजी खाओगे गर्मा गर्म आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जैसे थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाता है, आपको क्या करना है, आपको इसको निकाल लेना है। और गाइस उसके बाद गैस का फ्लेम बंद करके आप इसे गर्मा गर्म खा सकते हो। अगर आपने वीडियो से कुछ भी नया सीखे रहोगे तो प्लीज़ ज़रूर से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करना, जिससे आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो with the same name delicious healthy kitchen, जहां पर आपको वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिल जाती है। और रेसिपी रिलेटेड भी अगर आपको कोई क्वेश्चन या डाउट है तो आप मुझे पर्सनली वहां पर पूछ भी सकते हो, तो आप मुझे फॉलो कीजिए वहां पर। यहाँ पर अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो ये इस वीडियो को लाइक करना। आपने कुछ नया सीखे हो या फिर आपको कौन सी अभी नेक्स्ट रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना और आप भी इसे ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बाय।